ओके, डे 15 आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ अपनी sketchbook spread का। जैसा कि आप लोगों को ध्यान होगा, हमने 365 डेज़ का चैलेंज लिया है और मंथ जब एंड होगा तब मैं आप लोगों के साथ अपना स्केचबुक का प्रोसेस शेयर करूँगी। ठीक है, तो मेरी स्केचबुक मैं आपको दिखा रही हूँ। जैसा कि हम मैंने पिछली बार भी यूज़ किया है वही स्केचबुक है, A four size Sennelier water colour यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए शेयर, शेयर कर रही हूँ जो मैं यूज़ करती हूँ। दोनों सेट, जो भी मटेरियल मैं यूज़ करती हूँ उसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक आप लोगों को दूँगी, तो वहाँ से आप लोग बाय कर सकते हैं और विज़िट करके देख भी सकते हैं। Sennelier का सेट है ये एक्वा मिनी, और बहुत ही यूज़फुल और बहुत सालों से यूज़ कर रही हूँ मैं। वाटर ब्रशेज़ यहाँ पे लिए हैं मैंने, तो ये यूज़ करने वाली हूँ और साथ में डेलर रोवनी का मैं यहाँ पर एक मॉप ब्रश यूज़ करूँगी। ओके, तो यहाँ पर बहुत कम मिनिमल चीज़ों के साथ हम आ, हमारा स्केचबुक करेंगे आज। ठीक है, आ, करते करते मुझे इसका देखिए पॉइंट बहुत अच्छा होता है इस ब्रश का, तो इसलिए मुझे ये पर्सनली पसंद है ब्रश। ठीक है, चलिए शुरू कर लेते हैं। तो एक्चुअली क्या हुआ, आ, मैंने स्केच बना लिया और उसके बाद मुझे ऐसी फीलिंग आई कि मुझे ये आप लोगों के साथ शेयर कर लेना चाहिए प्रोसेस, तो इस वजह से मैं स्केच का प्रोसेस आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पाई। और यहाँ पर जब थोड़ा सा कर चुकी थी तब फिर मुझे रियलाइज़ हुआ, मैंने कहा यार नहीं, ये तो मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना ही चाहिए। ठीक है, तो केवल यहाँ पर मैंने सिंपल वॉशेस लगा के फर्स्ट लेयर अप्लाई करी। ओके, तो शेड्स जो हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं वो है ब्लू का शेड लिया है मैंने यहाँ इसके शॉल के लिए, और आ, साथ में ब्लू यहाँ पर हम यूज़ कर रहे हैं अल्ट्रामराइन ब्लू, और हल्का सा यहाँ पे मैंने कोबाल्ट ब्लू भी ऐड किया। ओके, तो सिंपल जो है Water Brush Pen यहाँ यूज़ कर रही हूँ मैं। इस पेन के रिगार्डिंग, इस ब्रश पेन के रिगार्डिंग मैंने आप लोगों को पिछली बार भी बताया था। वैसे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक ऐड किया है, देख लीजिएगा। इसमें वाटर फिल हो जाता है और मुझे ये पर्सनली बहुत अच्छा लगता है काम में लेना, इस वजह से मैंने आ, मैं यूजुअली जब स्केच बुक करती हूँ तो मैं यूजुअली इन ब्रशेस को यूज़ करती हूँ। ठीक है, तो बना लेते हैं एक बार कि ये, ये जो ब्यूटीफुल सी यहाँ लेडी है जिसने हाथ में अब कप होल्ड कर रखा है, है ना, यहाँ पर विंडो में देखते हुए ये अपना टी टाइम एंजॉय कर रही है, या ये बोल लेंगे कि मी टाइम अपना एंजॉय कर रही है। तो वही जब मुझे फ़ोटोग्राफ देखी मैंने तो मुझे बहुत पसंद आई। ये फ़ोटोग्राफ मैंने पिंटरेस्ट से लिया है। ठीक है, कोशिश करूँगी इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आप लोगों को लिंक शेयर करूँगी।
अगर मुझे मिल जाएगी तो, बिकॉज़ मैंने सेव कर ली थी फ़ोन में और मुझे आई थिंक लैपटॉप में मैंने सेव कर लिया और उसके बाद मुझे इसका लिंक नहीं पता है कहाँ है, है ना। तो कोशिश करूँगी अगर मिल जाएगा तो डेफिनेटली आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। ए फोर साइज़ का स्केचबुक है मेरा, तो वो ड्राइंग भी थोड़ी बड़ी है। आज डे फिफ्टीन है जो थ्री सिक्सटी फाइव डेज़ का हम चैलेंज कर रहे हैं। यहाँ पर मैंने चैलेंज लिया है कि डेली मैं यहाँ पर ड्राइंग या पेंटिंग कुछ भी करने वाली हूँ, अपना जो भी बिजी शेड्यूल है उसमें से टाइम निकाल कर। तो आप लोगों के साथ शेयर इसलिए करती हूँ वीडियो बीच बीच में कि आप लोग भी इंस्पायर हों, और अगर अभी तक आपने स्टार्ट नहीं किया है तो अभी कोई ज़्यादा टाइम नहीं बीता है, ओनली फिफ्टीन डेज़ निकले, तो आप लोग डेफिनेटली मेरे साथ ये चैलेंज एक्सेप्ट कर सकते हैं और फिर आप भी अपना वर्क जो है आ, करना स्टार्ट कर सकते हैं। शेयर करना चाहते हैं अगर आप मेरा अपना वर्क मुझे, तो इंस्टाग्राम पे आप अपने वर्क के साथ मुझे टैग करेंगे तो मैं आपका वर्क देख पाऊँगी। ओके, इंस्टाग्राम पे वैसे मैं सारा अपडेट डालती रहती हूँ, तो अगर आपने इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं कर रखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। नीचे हम यूज़ कर रहे हैं वेट ऑन वेट टेक्निक और उसके लिए हमने यहाँ पर यूज़ करा है ग्रे कलर, क्योंकि Sennelier का ग्रे कलर है ये सेवन ज़ीरो थ्री कलर यहाँ नंबर है इस कलर का। ओके, और ये Sennelier का कलर है। आ, तो ऐसा नहीं है कि अगर आपके पास ये सेट नहीं है, नॉर्मल आपके पास कोई भी डोम्स के, कैमल के, किसी भी तरह के सेट है तो भी आप करना स्टार्ट कर सकते हैं। आ, जो एक चीज़ मैं नोट करती हूँ अगर आप बिगनर हैं और वाटर कलर करते हैं तो, कि यूजुअली जो स्टार्टिंग हम करते हैं ना वाटर कलर की, वो हम करते हैं लाइटर टोन्स के साथ, बहुत ही लाइटर टोन्स लेते हैं। तो अगर आप बिगनर हैं तो जो मैं अपने स्टूडेंट्स के साथ नोट करती हूँ वो यही है कि डार्कर टोन्स अप्लाई कर देते हैं शुरू में ही, है ना। तो वो चीज़ थोड़ा सा हमको अवॉइड करनी चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि हमको बिल्कुल लाइट टू डार्क हम आगे बढ़ें। ओके, online painting classes के रिगार्डिंग मैं आप लोगों को बताती रहती हूँ कि बैचेस अवेलेबल हैं, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं acrylic painting में या फिर आप इंटरेस्टेड हैं watercolor painting में तो बैच बन बन रहा है अभी। आप लाइव क्लासेस अटेंड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। वहाँ पर आ, आपको फ़ायदा मिलेगा कि मैं आपका वर्क करेक्ट करूँगी, आपको जैसे मैं गाइड करूँगी वैसे आपको करने का मौका मिलेगा मेरे साथ, और आप बहुत सारी चीज़ें मेरे साथ सीखेंगे। तो अगर इंटरेस्टेड हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर एक बार चेक करिएगा, एक नंबर मिला मिलेगा आपको, उस नंबर पे आप WhatsApp करके डिटेल्स ले सकते हैं।
ओके, तो यहाँ बैकग्राउंड बना लेते हैं हम। बैकग्राउंड के लिए हमने ज़्यादातर यहाँ पर अर्दी टोन्स ज़्यादा यूज़ हुए हैं इस पेंटिंग में। तो ब्राउन के टोन्स लिए हैं हमने, रॉ अंबर के टोन्स लिए हैं हमने, देन यहाँ पर हमने बर्न सियाना ज़्यादा यूज़ किया है। तो बहुत कूल कलर्स के साथ ये पेंटिंग है और मुझे पर्सनली इतना अच्छा लगा था इसका पोज़, ये जो यहाँ पर आराम से खड़ी है अपना कप हाथ में लेकर और विंडो में देख रही है, तो मुझे इसका पर्सनली पोज़ बहुत ही पसंद आया था, इसलिए मैंने ये सिलेक्ट किया। बैकग्राउंड बना लेते हैं। बैकग्राउंड के लिए बर्न सियाना लिया है हमने यहाँ। ओके, स्ट्रेट लाइन मैंने डायरेक्टली यहाँ पर पेंसिल से ही स्ट्रेट स्ट्रेट लाइन कीजिए और ब्रश से यहाँ पर मैं उनको हाईलाइट कर रही हूँ। अगर कंफर्टेबल नहीं होते हम कई बार स्ट्रेट लाइन खींचने के लिए तो हम स्केल यूज़ कर सकते हैं। वैसे यूजुअली मैं अपने स्टूडेंट्स को कम स्केल यूज़ करने देती हूँ। अगर हम काफ़ी बड़ी पेंटिंग बना रहे हैं और हम लाइंस नहीं ले पाते हैं स्ट्रेट, तब फिर हमको स्केल की हेल्प ले लेनी चाहिए। ठीक है, बर्न सियाना लेंगे और यहाँ पर हल्का सा वुडन फ्रेम जो हमारे बैकग्राउंड में है उसको हम बना लेते हैं। वाटर कलर जब हम करते हैं तो सबसे अच्छी चीज़ मुझे वाटर कलर की ये लगती है कि मुझे पर्सनली उसकी wet on wet technique use में लेना बहुत अच्छा लगता है। तो आपको अगर आप वाटर कलर करते हैं तो आपको वाटर कलर की कौन सी टेक्निक पसंद है, चलिए बताइएगा कमेंट बॉक्स में, मैं वेट करूँगी आपके आंसर्स का। तो ये एक्चुअली अकेला ब्रश बहुत ज़्यादा सफिशेंट रहता है, मुझे ऐसा लगता है जब भी स्केच बुक करते हैं तो, क्योंकि इसके पहली चीज़ तो देखिए स्केच बुक के अंदर आ, कोई रूल्स नहीं होते हैं ना, तो आ, ये तो मैं चलिए आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ प्रोसेस वगैरह, वरना यूजुअली मैं अपनी स्केच बुक्स नहीं दिखाती हूँ किसी को भी। प्रोसेस इसलिए शेयर कर रही हूँ स्केच बुकिंग का आप लोगों के साथ क्योंकि आप भी इंस्पायर हो सकें काम करने के लिए मेरे साथ। अगर आप वर्किंग हैं तो भी डेफिनेटली आप टाइम निकाल के और कुछ यहाँ पर कुछ मिनट्स आप निकालिए अपने और उनको सिलेक्ट करिए कि हाँ मुझे ये टाइम अपना स्केच बुकिंग के लिए देना है, है ना, तो वो इम्पॉर्टेंट होता है एक्चुअली। तो इसीलिए मैं अपना प्रोसेस आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ यहाँ स्केच बुकिंग का। देखिए यहाँ वेट ऑन वेट टेक्निक हम यूज़ कर रहे हैं। पहले सरफेस वेट कर लेते हैं और उसके बाद हम यहाँ पर रॉ अंबर ड्रॉप कर रहे हैं। ओके, ये जो ब्रश पेन्स हैं इसके अंदर आई थिंक फाइव का सेट आता है ये, उसमें दो फ्लैट ब्रश आते हैं और इसके अलावा तीन इसमें राउंड ब्रश आते हैं। तो मैं कोशिश करूँगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक डालने की आप लोगों को, ठीक है। तो आप लोग बाय करोगे इसको तो डिसअपॉइंटमेंट बिल्कुल नहीं होगा बिकॉज बहुत अच्छा सेट है ये और बहुत रीज़नेबल है, मुझे तो पसंद है। ओके, तो अच्छे से देखिए यहाँ पर ड्राई हो गया है।
और उसके बाद हम यहाँ पर सेकेंड लेयर्स अप्लाई कर रहे हैं, है ना। एक्चुअली क्या हुआ, uh, आज मॉर्निंग में बस उठते ही एकदम से ऐसा मन किया कि एकदम स्केच बुकिंग करूँ। और फिर मॉर्निंग का टाइम रहता है कि मैं अपना फ़ोन या जो भी टेक्निकल रहता है उसको मैं स्क्रॉल नहीं करती हूँ। तो बस हाथ में जैसे ही मैंने फ़ोन लिया वैसे ही मेरे सामने ये पिक आई और मैंने इसको सोचा कि चलिए मैं इसको क्रिएट करती हूँ अपने स्केचबुक पे। तो इस वजह से मैंने ये पिक्स शेयर करी। और विंटर का टाइम है, चाय पीना डेफिनेटली हम सबके, हम सबको काफ़ी पसंद आता है, है ना, धूप में खड़े होकर। तो इस वजह से भी मुझे इस पिक ने काफ़ी टेम्प्ट किया। ओके, डार्क टोन्स अप्लाई कर लेते हैं बालों के लिए। बालों के लिए देखिए यहाँ पर मैंने दो तीन टोन्स लिए हैं। पहले तो मैंने यहाँ पर बर्न सियाना लिया था फर्स्ट लेयर जो हमने बेस लगाई थी। उसके बाद हम यहाँ पर रॉ अंबर ले रहे हैं। रॉ अंबर में भी हम पहले बर्न्ट सियाना के साथ साथ बर्न्ट अंबर लेते हैं और उसके बाद हम रॉ अंबर लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। और उसके बाद डार्केस्ट टोन अप्लाई करने के लिए हल्का सा ग्रे और ब्लैक ऐड करेंगे, वो बिल्कुल लास्ट में ऐड करना है। कभी भी हम डार्क टोन्स में काम करते हैं तो हम कोशिश करें हमारी पेंटिंग के अंदर बिल्कुल लास्ट के अंदर उनको ऐड करें। वैसे देखिए अपना अपना टेक्निक होता है और अपना अपना तरीका होता है और सभी टेक्निक्स अगर आप कंफर्टेबल हैं तो डेफिनेटली आपकी टेक्निक्स बिल्कुल सही हैं, है ना। टेक्निक्स चेंज करने की ज़रूरत जब पड़ती है हमको जब हम कंफर्टेबल नहीं होते हैं हमारी पेंटिंग प्रोसेस के साथ, तो ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि आप अपनी टेक्निक्स के साथ बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल हैं तो मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को चेंज करनी चाहिए। बट uh, मुझे personally light to dark tones करना बहुत पसंद है। uh, चाहे मैं वाटर कलर्स करूं, चाहे मैं एक्रेलिक पेंट्स करूं, है ना। इवन oil painting में भी मुझे लगता है कि मैं कभी कभी डार्क लेती हूँ बीच में, तो ये प्रोसेस रहता है। कोशिश करूँगी आप लोगों के साथ सभी तरह के प्रोसेस शेयर कर सकूँ आने वाले समय में चैनल के ऊपर। और अगर आप न्यू हैं, नहीं जानते हैं मुझे, तो हाय, मेरा नाम पूजा है और ये मेरा आर्ट चैनल है ArtistaPooja hindi. और बहुत ही दिल से, बहुत ही प्यार से आप लोगों के लिए वीडियो यहाँ क्रिएट करती हूँ मैं और अपना प्रोसेस आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, जिससे आप लोग भी इंस्पायर हों और दिल में अगर कहीं ना कहीं है कि नहीं पेंटिंग करनी है, टाइम निकालना है, तो मैं चाहती हूँ कि आप लोग इंस्पायर हों और एक कंसिस्टेंसी बना के रखें। जो चीज़ हम इतने दिल से चाहते हैं उस चीज़ को हमको जोड़ के रखना चाहिए अपने आप से, मैं ऐसा मानती हूँ।
क्योंकि देखिए आप चाहे वर्किंग हैं हम, चाहे हम हाउसवाइफ हैं, कुछ भी हो सकते हैं, तो एक रिलैक्स देती है हमको पेंटिंग, ठीक है। इसी के लिए हम ये जो sketchbook spread है ये मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए, जिससे आप लोग भी इंस्पायर होकर और कोई भी एक स्केचबुक बनाइए, थोड़ी बहुत ड्राइंग करिए, पेंटिंग करिए, बहुत मज़ा आएगा, है ना। ज़्यादा टाइम मत स्पेंड करिए। जैसे ये वाला प्रोसेस तो मेरा काफ़ी लंबा था तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। बाकी जनवरी के एंड में आप लोगों के साथ मैं स्केचबुक शेयर करूँगी टूर थर्टी डेज़ का प्रोसेस, तो उसमें मैं आपको दिखाऊंगी कि छोटी-छोटी paintings भी मैंने क्रिएट करी है, ठीक है। तो छोटी-छोटी paintings भी हम क्रिएट कर सकते हैं। ओके, यहाँ पर हम डार्कर टोन ऐड कर लेते हैं, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा इजी रखा मैंने, यहाँ पर टेप वगैरह कुछ भी नहीं लगाई है और लाइंस भी यहाँ पर डायरेक्टली ब्रश से ही मैंने पिक करी है, पेंसिल की लाइंस नहीं है बैकग्राउंड के अंदर कहीं कहीं पर, और मैंने डायरेक्टली यहाँ पर ब्रश यूज़ करा है। <clears throat> तो बहुत ही सिंपल रखा, क्योंकि जब भी मैं, मैं स्केचबुक में काम करती हूँ ना, बहुत ही ज़्यादा एकदम एकदम ईजी और कोजी फील करती हूँ, है ना। मुझे ऐसा लगता है कि यार ये तो मेरा बहुत ही पर्सनल है और मुझे ये तो ये किसी को दिखाना नहीं है, तो मैं बहुत ही ईजी रहती हूँ उसमें इस काम करते समय, है ना। ओके, आप भी अपना स्केचबुक वर्क मुझे दिखाना चाहते हैं तो बिल्कुल आप दिखा सकते हैं, इंस्टाग्राम पे मुझे टैग करिए और दिखाइए अपना वर्क मुझे, है ना। हल्का सा ड्राई ब्रशिंग कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर हल्का सा हम टेक्सचर दे रहे हैं, है ना, ग्लास में, तो उसके लिए हम हल्का यहाँ पर ड्राई ब्रशिंग यूज़ कर लेते हैं। अब ये देखिए, इस ब्रश को अगर आप देखेंगे तो ये ब्रश अपने आप में ही कितना ज़्यादा वर्सेटाइल है। ड्राई ब्रशिंग भी हम कर सकते हैं इससे, इससे हम वेट ऑन वेट भी कर सकते हैं और सभी तरह की टेक्निक्स आप यूज़ कर सकते हो, है ना। चलिए, तो उम्मीद करती हूँ वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंस्पायरिंग रहा होगा, बहुत ही ज़्यादा आपको लगा होगा कि हाँ आज आप भी लेके बैठने वाले हैं अपनी स्केचबुक, है ना। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करती हूँ आपको किसी ना किसी रूप में मैंने इस वीडियो के थ्रू वैल्यू ऐड करी होगी आपकी लाइफ में। Thank you so much for watching, और वेट करूँगी आप लोगों के वर्क का, और इंतज़ार रहेगा मुझे कि आप मुझे इंस्टाग्राम पे टैग करें और मैं देख पाऊँ आपका work. Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।